दोस्तों, जैसे कि आप सब लोग जानते हैं, covid19 जिसको हम coronavirus भी कहते हैं, इसने पूरे विश्व में हाहाकार मचा रखा है। हमारे देश में अभी भी हर रोज़ हज़ारों नए केसेस आ रहे हैं, मगर हॉस्पिटल्स में जगह ना होने की वजह से अगर कोई एसिम्प्टोटिक केस है या किसी के माइल्ड सिम्टम्स हैं तो गवर्नमेंट एजेंसीज घर पे रहकर quarantine करने की सलाह देती हैं। मगर हर किसी के लिए ये कर पाना संभव नहीं है, क्योंकि घर छोटे हैं, लिमिटेड स्पेस है और ऐसे में ये सुनिश्चित करना कि पेशेंट से उचित दूरी बनी रहे, ये यकीनन मुश्किल काम है। ऐसी ही मुश्किलों का सामना हम लोगों को भी करना पड़ा जब हमने अपनी फुल टाइम मेड को quarantine करने का फ़ैसला लिया। मैं आप लोगों के साथ अपनी वही एक्सपीरियंस शेयर करना चाहता हूँ कि कैसे हमने इस काम को अंजाम दिया और कम जगह होने के बावजूद एक अलग रूम उसके लिए सेट किया। शुरुआत हुई उसके covid19 PCR test से, जिसके लिए उसको पहले हम कोविड टेस्ट सेंटर लेके गए, जहां बड़ी सावधानी और सतर्कता से उसका टेस्ट करवाया गया। ये रिपोर्ट हमको टेस्ट वाले दिन तक का स्टेटस बताने वाली थी, मगर रिपोर्ट आने तक भी हमको उसको अपने घर में quarantine करके रखना अनिवार्य था और इसके लिए ज़रूरी था कि घर में एक अलग कमरा उसके लिए रखा जाए। तो आइए मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे हमने एक अलग कमरे का बंदोबस्त किया और, और क्या-क्या इंतज़ाम किए। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, जो कमरा हमने उसको देने का फ़ैसला किया उसमें अटैच्ड वॉशरूम नहीं था। ये देखिए, ये मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ से। ये, आम, सामने कमरा है और, आ, ये देखिए, ये कमरा है, आ, जहाँ पे हमने मेड को रखा है और इसके बगल में वॉशरूम है। देखिए अटैच नहीं है, तो उसके लिए फिर हम लोगों ने ये पार्टीशन बनाया है जो आप बीच में देख पा रहे हैं। ये, आ, चादर का स्ट्रक्चर है जिसके अंदर कार्डबोर्ड है, डबल लेयर कार्डबोर्ड डाला गया है और उसको सपोर्ट देने के लिए हमने ये तीन जगह से उसको रस्सी से बीच में पिरो के बांधा है ताकि वो स्टेबल रहे और मामूली धक्के या हवा से वो ना गिरे। ये देखिए, और उसके कप जो बाहर का जो चादर का जो स्ट्रक्चर है उसको हमने कोने में कील से लगाया हुआ है। उसके अलावा जब उसको कुछ खाना पीना वगैरह देना होता है तो हम उसको यहाँ ऊपर से, आ, बिना कुछ किसी चीज़ को छुए उसको हम खाना पीना वगैरह बाकी सामान देते हैं। आइए मैं अब आपको दिखाता हूँ कि उसको पानी का इंतज़ाम हमने कैसे कर रखा है। पानी देने के लिए ये देखिए, ये उसके बाथरूम की खिड़की है और ये हमने पाइप यहाँ पे लगाया हुआ है अपनी किचन की बालकनी से, और यहाँ से हम फनल के थ्रू उसको पानी देते हैं और, और वो दूसरे पॉइंट से उसको अपने जो साफ़ बर्तन हमने अंदर रखे हैं। दोस्तों, इस वीडियो से मैं बस ये बताना चाहता हूँ कि किसी के घर की कैसी भी व्यवस्था हो, quarantine की प्रक्रिया हमको पूरी मुस्तैदी और सावधानी से निभानी पड़ेगी। उसके लिए हर संभव प्रयास कीजिए और उसको फैलने से रोकने की कोशिश में अपना संपूर्ण योगदान दीजिए। धन्यवाद।